आज हम समझते हैं Lateral Entry के मुद्दे को। क्या रिसेंट डेवलपमेंट है? रिसेंट डेवलपमेंट है, हाल फिलहाल में upsc ने एक सूचना जारी की और 45 पद हैं जिन्हें Lateral Entry के द्वारा भरा जाएगा, ये सूचना है। और ये जो पद हैं ये भारत सरकार में जॉइंट सेक्रेटरी, डायरेक्टर और डेप्यूटी सेक्रेटरी जैसे पदों के लिए हैं। अब इस सूचना के साथ एक राजनीतिक बहस भी आरंभ होती है, जिसमें जो सरकार का पक्ष है, यदि हम minister of department of personnel and training Jitendra Singh ji की बात करें तो उनका ऐसा मानना है कि Lateral Entry आज के समय की आवश्यकता है और ये जो एक प्रोफेशनलिज्म है, जो एक स्पेशलाइजेशन है, वो लेकर के आएगा। वहीं हम यदि लीडर ऑफ अपोजिशन या विपक्ष की बात करें तो लीडर ऑफ अपोजिशन का ऐसा मानना है कि ये एक तरीके से जो भारत में सिविल सर्विसेज है उसकी जो इंस्टीट्यूशन है उसके फ्यूचर के लिए अच्छा नहीं है, ये उसको आइडियोलॉजिकल आइडियोलाइजेशन हो सकता है और इसका एक मिसयूज हो सकता है। तो सबसे पहले हम समझते हैं कि Lateral Entry का तात्पर्य क्या है। तो यदि हम भारतीय व्यवस्था में और सिविल सर्विसेज की बात करते हैं तो Lateral Entry का मतलब है कि सिविल सर्विसेज में जो अभी लोग हैं केवल उनके ही में से हम आ, कुछ पदों के लिए चयन या डेपुटेशन या सिलेक्शन नहीं कर रहे हैं, वरन इस आ, पूरे सिस्टम के बाहर, यानी जो टैलेंट उपलब्ध है, फिर चाहे वो प्राइवेट सेक्टर में हो, हमारी यूनिवर्सिटीज़ में हो, हमारे थिंक टैंक्स में हो, वहाँ से भी लोगों को इस सीनियर या मिडिल लेवल जो पोस्ट हैं उनमें लिया जाए, उनमें इनको इंडक्ट किया जाए। यदि इन 45 पदों की बात की जाए तो विभिन्न जो सरकारी मिनिस्ट्रीज हैं, चाहे एग्रीकल्चर मिनिस्ट्री है, चाहे फॉरेन मिनिस्ट्री है, इन सभी पदों के लिए और इन सभी मिनिस्ट्रीज पर इन चीज़ों की अधिसूचना जारी की गई है। तो सामान्यतः क्या प्रक्रिया है? सामान्यतः प्रक्रिया है कि जो सिविल सर्विसेज की परीक्षा है तो इसी में जिन लोगों का upsc के द्वारा चयन होता है, इंडक्शन होता है, फिर चाहे वो सिविल सर्विसेज की परीक्षा हो या जो सेंट्रल ग्रेड ए ऑफिसर्स की परीक्षा हो, तो वहां से लोगों को या तो प्रमोशन या फिर उनका डेपुटेशन, वो तरीका है। लेकिन अब हम इंस्टीट्यूशनल व्यवस्था से, यानी कि सरकारी व्यवस्था से बाहर जाकर के जो प्राइवेट सेक्टर है या जो सिविल सोसाइटी है वहां से लोगों को इंडक्ट करते हैं।
तो अगर हम पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन से या लोक प्रशासन के सिद्धांतों के ऊपर जाएं तो हम इस कंट्रोवर्सी को जनरलिस्ट वर्सेस स्पेशलिस्ट कंट्रोवर्सी के रूप में भी देख सकते हैं। क्या जो सरकारी नीति निर्माण है उसमें क्या जनरलिस्ट्स लोग होने चाहिए या स्पेशलिस्ट होने चाहिए, इस पर एक बहस है। और इस संदर्भ में हम दो देशों का तुलनात्मक अध्ययन कर सकते हैं। एक है ब्रिटेन, जहां पर जनरलिस्ट ब्यूरोक्रेसी की बात की जाती है, और भारतीय व्यवस्था, चाहे हम ऐतिहासिक तौर पर बात करें या एक हमने खुद उसको चयन किया है, तो ब्यूरोक्रेसी या सिविल सर्विसेज के कॉन्टेक्स्ट में हमने उस ब्रिटिश व्यवस्था को ज़्यादा अपनाया है। अब अगर हम अमेरिकी व्यवस्था की बात करें तो उसको हम गवर्नमेंट बाय एक्सपर्ट्स या गवर्नमेंट बाय स्पेशलिस्ट की बात करते हैं। अब भारत में कौन सी व्यवस्था अति उपयुक्त है, इस पर अगर हम बात करें तो आपको जाना पड़ेगा भारतीय राज्य व्यवस्था के स्वरूप पर। तो हमारा सिस्टम कैसा है? हमारा सिस्टम है parliamentary form of government. Parliamentary form of government की खासियत क्या है? ये पार्टी बेस्ड गवर्नेंस है, ये एक आइडियोलॉजिकल या पार्टी बेस्ड होता है, यानी कि एक सिंगल व्यक्ति यहाँ पर सरकार नहीं बनाता है। और जैसे पार्लियामेंट है, पार्लियामेंट में आप डिवाइड करेंगे गवर्नमेंट को और लीडर ऑफ अपोजिशन या अपोजिशन बेंच और ट्रेजरी बेंच को आप डिवाइड करते हैं। तो पार्लियामेंट्री सिस्टम में पार्टी पॉलिटिक्स काफ़ी महत्वपूर्ण रहती है, और जब पार्टी पॉलिटिक्स होती है तो इसलिए आवश्यकता आती है कि जो हमारी लोकशाही, सॉरी, जो हमारी ब्यूरोक्रेसी है या जो हमारी सिविल सर्विसेज हैं वो पॉलिटिकली आइडियोलॉजिकली न्यूट्रल हो। तो पार्लियामेंट्री सिस्टम की एक आवश्यकता है न्यूट्रलिटी की। अब न्यूट्रलिटी का मुद्दा प्रेसिडेंशियल सिस्टम में इतना नहीं जाता है क्योंकि प्रेसिडेंशियल सिस्टम पार्टी बेस्ड नहीं होता है, प्रेसिडेंशियल सिस्टम पर्सनालिटी बेस्ड होता है। प्रेसिडेंशियल सिस्टम में ऐसा नहीं होता है कि आपके पास अगर मेजॉरिटी सीट है लेजिस्लेचर में या कांग्रेस में तब आप सरकार बनाएंगे। ऐसा नहीं होता है कि जो अपोजिशन है या आपको वोट ऑफ कॉन्फिडेंस चाहिए होता है। तो जो प्रेसिडेंशियल सिस्टम है वहां पर चूंकि पार्टी पॉलिटिक्स या आइडियोलॉजी का बहुत ज़्यादा सिग्निफिकेंस नहीं होता है, इसलिए वहां पर आप गवर्नमेंट बाय स्पेशलिस्ट को चला सकते हैं इस आशंका से परे हट करके कि ब्यूरोक्रेसी की जो न्यूट्रलिटी है उस पर क्वेश्चन मार्क हो सकता है। तो यदि हम भारतीय व्यवस्था की बात करें तो सैद्धांतिक तौर पर भारत में जनरलिस्ट ब्यूरोक्रेसी बेहतर होगी और भारत में जो स्पेशलिस्ट ब्यूरोक्रेसी है उसके कुछ डेंजरस इम्प्लीकेशंस हो सकते हैं। अपने एक आर्टिकल में टी एस आर सुब्रमण्यम, जो फॉर्मर कैबिनेट सेक्रेटरी रहे हैं, उन्होंने भी ये बताया है कि भारत में यदि इस तरीके के प्रयास बिना पूरी सोच समझ के किए जाते हैं तो उसके नकारात्मक परिणाम हो सकते हैं। और एक जो नकारात्मक परिणाम ये हो सकता है कि हम स्पेशलाइजेशन तो लाएं, पर उसके साथ साथ ऐसा हो सकता है कि हम सिविल सर्विसेज का जो प्रोफेशनलिज्म है हम उसके ऊपर एक क्वेश्चन मार्क लगाते हैं। प्रोफेशनलिज्म पर क्वेश्चन मार्क क्यों लगेगा? क्योंकि बहुत ही ज़्यादा पॉसिबिलिटी होती है कि जो सिविल सर्वेंट्स हैं उनकी पॉलिटिकल न्यूट्रलिटी के ऊपर एक प्रश्न चिन्ह लगता है। ऐसे ही यदि ऐसा भी होता है कि हम स्पेशलाइजेशन तो ला रहे हैं, पर उसके लाने के साथ साथ हमारी जो सोच है वो एक आयामी नहीं होनी चाहिए और हमें ये भी समझना चाहिए कि यदि कोई चीज़ आती है तो उसके अपने नेगेटिव कॉन्सिक्वेंसेस भी होते हैं, उसके पॉजिटिव कॉन्सिक्वेंसेस होते हैं, उनको बैलेंस करके ही हमें कोई कार्य करना होता है। तो वर्तमान में वो लोग जो इसका Lateral Entry का सपोर्ट करते हैं वो ऐसा मानते हैं कि आज जो पब्लिक सर्विसेज है या पब्लिक पॉलिसी है वो काफ़ी स्पेशलाइज्ड हो चुकी है और हमें प्राइवेट सेक्टर से एक नई एनर्जी और एक न्यू आइडियाज़ की ज़रूरत है। और इसके कारण जो एक जो human resource in terms of quality and in terms of quantity at the middle and a higher level of decision making जो बहुत ज़्यादा अभी अर्जेंट है उसको हम डील कर सकेंगे। यदि भारत में प्रशासनिक सुधारों की बात की जाए तो 2009 के आसपास जो सेकेंड एआरसी रिपोर्ट आई थी उन्होंने भी Lateral Entry को रिकमेंड किया। उसके बाद 2017 में नीति आयोग नीति आयोग ने एक थ्री ईयर एक्शन एजेंडा दिया था और उसमें Lateral Entry की बात की। फिर आ, कह सकते हैं कि आ, कई अन्य जो भी इंटेलेक्चुअल्स हैं या पॉलिसी मेकर्स हैं उन्होंने भी इसकी वकालत की। और भारत में 2018 में सबसे पहले Lateral Entry आरंभ हुई, अराउंड 63 पोस्ट जो हैं वो Lateral Entry के द्वारा भरी गई। तो ये जो प्रक्रिया है ये चली आ रही है और इसे लागू किया गया है। पर एक जो मुद्दा है, मुद्दा ये है कि Lateral Entry क्यों? तो जो उसका समर्थन करते हैं वो स्पेशलाइजेशन की बात करते हैं, जो इसका विरोध करते हैं वो न्यूट्रलिटी पर एक प्रश्न चिन्ह लग सकता है, वो उसकी बात करते हैं। अब जो Lateral Entry है वो अक्सर प्राइवेट सेक्टर में भी की जाती है। Lateral Entry में जो स्पेशलाइजेशन का एंगल है, यदि मैं अपनी पर्सनल राय व्यक्त करूं तो मैं ये कहना चाहूँगी कि स्पेशलाइजेशन से भी ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है प्रोफेशनलिज्म। और चूँकि हमारा एक पॉलिटिकल सिस्टम है, पार्लियामेंट्री सिस्टम, जहाँ पर आइडियोलॉजी एंड पार्टी पॉलिटिक्स की काफ़ी बड़ी uh, भूमिका होती है, तो शायद उस संदर्भ में जो जनरलिस्ट ब्यूरोक्रेसी है वो इम्पॉर्टेंट है। जनरलिस्ट ब्यूरोक्रेसी का समर्थन यहाँ तक कि प्राइवेट सेक्टर में भी जो बिल गेट्स हैं वो भी करते हैं, क्योंकि एक वाइडर लेवल पे हो सकता है कि वो जो स्पेशलिस्ट है वो एक क्षेत्र विशेष में स्पेशलिस्ट है, लेकिन जब आप पॉलिसी मेकिंग की बात कर रहे हैं तो आपको काफ़ी इंटीग्रेटेड और डिफरेंट स्पेक्ट्रम में सोचना पड़ता है और आपको एक पर्टिकुलर पॉलिसी का क्या प्रभाव सामान्य जनता पर पड़ता है वो भी सोचना पड़ता है। फिर Lateral Entry से संबंधित कुछ प्रश्न उठाए जाते हैं कि यदि Lateral Entry की जाती है तो जो भारत में रिजर्वेशन की प्रणाली है वो उस पर उसका क्या प्रभाव है, क्या रिजर्वेशन उसमें लगेगा या रिजर्वेशन उसमें नहीं लगेगा। एक मुद्दा ये भी है कि जो ias, आईपीएस, आईएफएस या सेंट्रल सेक्टर के जो ऑफिसर्स हैं तो उनके प्रमोशन के प्रॉस्पेक्ट्स को लेकर के भी एक प्रश्न होता है। फिर आ, ये भी ऐसा मान्य माना जाता है कि जब आप, क्योंकि भारत में एक करियर सर्विसेज हैं, एक लॉन्ग सर्विसेज है, तो ऑब्वियसली आपके अंदर वो प्रोफेशनलिज्म और स्पेशलाइजेशन आता है। तो ये जो बहस है ये केवल भारत में होने वाली बहस नहीं है, ये लोक प्रशासन, पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन के कुछ सैद्धांतिक जो विषय हैं विवाद के, उससे जुड़ी हुई है और इसके संदर्भ में अभी भी एक मतैक्यता नहीं बनी है। धन्यवाद।